नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका मेरे यूटूब चैनल साइंट टेक लर्न टोड़ेफा टॉमोरो में दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि गमका मेडिकल के लिए रजिस्ट्रेशन सिलिप को दुबारा से प्रिंट कैसे करें दोस्तों कभी कभी क्या होता है कि जब आप गमका के लिए ओनलाइन रजिस्ट्रेशन करते हैं तो फीस पेमेंट होने के बाद कभी कभी क्या होता है कि किसी कारण वस या नेटवर्क इश्यू के कारण जो है आपकी प्रिंट नहीं हो पाती है जेनरेट नहीं हो पाती है तो उसको अब दुबारा से जेनरेट कैसे कर सकते हैं वह मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो चलिए शुरू करते हैं अपको गमगा की official website पर जाने के लिए आपको google पर टाइप करना है w2c u.gcc hmc.org ये लिखow आपको सर्च करना है सब्सार्च दोफ दो यहां थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, यहां पे स्क्रोल डाउन करेंगे तो आपके सामने डेस्क्टॉप साइट को आप्शन आ जाएगा, इसको आपको स्लेट कर लेना है, इस लेट करते ही हैं, आपके सामने डेस्क्टॉप मोड ओपन हो जाएगा, उसके बाद आपको थ्री लाइन पे क्लिक करना है, यहां पे, यहां पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि आपके सामने काई सारे options open हो जाएंगे जिसमें आप दिखा रहा है आपको print gcc इस options पर क्लिक करेंगे हम यहां पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है यह options open हो जाएगा यहां पर आपको अपना passport number एंटर करना है और अपनी नेशनलीटी को सिलेट करना है उसके बाद capture code एंटर करके आपको जेनरेट क्लिक करना है जो चलिए मैं आपको अपनी details को एंटर करके और GCC सिलिप को प्रिंट करके दिखाता हूँ जो आपके सामने medical test registration slip है वो जेनरेट हो जाएगी आप देख सकते हैं आपकी सारी details यहां पर शो करेगी इसको आप प्रिंट करके जो है अपनी medical test आप medical test अपना medical करवा सकते हैं तो दोस्तो इस तरह से आप जो है आपको जेनरेट नहीं हुई है तो तो आसा करता हूँ जनकाई आपको उच्छे लगी होगी अगर यह जनकाई आपको उच्छे लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देजिए और सब्सक्राइब जूरू कर देजिए थैंक यू फो वाचिक इस वीडियो